नमस्कार, मेरा नाम है नरेश कोश्यारी और आप देख रहे हैं Pol Punch. इन दिनों अग्निपथ योजना जो है वो बेहद सुर्खियों में है। इन दिनों ही नहीं बल्कि लोकसभा चुनाव से पहले और उसके बाद से अग्निपथ योजना की बहुत चर्चा हो रही है। चर्चा इसलिए हो रही है क्योंकि अग्निपथ योजना जो है उसने लोकसभा चुनावों से लेकर अब तक लगातार सरकार के लिए बड़ी मुसीबत खड़ी कर दी है, क्योंकि विपक्ष लगातार इस योजना को लेकर, अ, सरकार पर हावी हो रहा है, खासतौर पर विपक्ष के प्रमुख नेता Rahul gandhi। तो ये अग्निपथ योजना जो है और Agniveer जो हैं वो सरकार के लिए किस तरीके से परेशानी का सबब बन रहे हैं और इसका चुनाव पर क्या असर पड़ रहा है, इस पर बात करेंगे। और बात करने के लिए मेरे साथ अरुण चौबे सर हैं, संपादक हैं India.com के। तो अरुण सर, सबसे पहला सवाल, Rahul gandhi तो लगातार हमलावर हैं और ऐसा माना जा रहा है कि जो टर्निंग पॉइंट आया है, बीजेपी की जो सीटें घटी हैं, जो बीजेपी को नुकसान हुआ है, उसमें अग्निपथ योजना यानी Agniveer का जो मुद्दा है उसने सबसे ज्यादा बीजेपी को डैमेज किया है। क्या कहते हैं?
नरेश, ये अग्निपथ योजना जो कि 2022 में शुरू की गई पिछली सरकार में Modi government द्वारा, agniveer yojana का और इसका चुनावी जो इम्पैक्ट होना था वो हो चुका है।
जी। जी। जी।
आप देखें तो जो अभी जो लोकसभा के चुनाव हुए उसमें उनका जितना नुकसान होना था वो हो चुका है उसकी वजह से, क्योंकि वो बड़ा राजनीतिक मुद्दा हो गया था।
जी। जी, बिल्कुल।
जब राजीव गांधी ने, Rahul gandhi ने जब न्याय यात्रा शुरू की, भारत जोड़ो न्याय यात्रा, तो उसमें ने, उन्होंने यूथ के इश्यूज के साथ में इसको जोड़ दिया, अनएम्प्लॉयमेंट के साथ में जोड़ दिया, और जिस तरह से चारों तरफ जो क्राइसिस सिचुएशन, एक तरह से उन्होंने कहा कि इस, इस बेरोजगारी और, और महंगाई के दौर में ये अनएम्प्लॉयमेंट जो है बढ़ रहा है, उसमें जो है सेना की जो, सेना की जो एक स्थिति हुआ करती थी, जो सपना हुआ करता था, उस, उस युवाओं के सपने को तोड़ दिया गया इस agniveer yojana के, अग्नि, अग्निपथ योजना के तहत।
हम्म। हम्म। बिल्कुल। हम्म। हम्म। जी, जी। जी।
ये नैरेटिव बहुत काम आया चुनाव के दरमियान, उसका इम्पैक्ट जो है कई राज्यों पे पड़ा।
हम्म।
आप देखेंगे कि हिमाचल हो, उत्तराखंड हो, उत्तर प्रदेश हो, उत्तर प्रदेश में उसका असर इतना पड़ गया क्योंकि उसमें उत्तर प्रदेश सबसे बड़ा स्टेट जहाँ से 80 लोकसभा सीट हैं, वहाँ पर, और उसमें बीजेपी को मुँह की खानी पड़ी, आपने देखा।
उत्तराखंड हो, उत्तर प्रदेश हो। जी। बिल्कुल सर, सबसे ज़्यादा ग्रामीण इलाकों के जो बच्चे होते हैं वो सबसे ज़्यादा सेना में जाते हैं, हमने देखा है, चाहे वो उत्तर प्रदेश के हो, हिमाचल प्रदेश के हो या मध्य प्रदेश के हो या उत्तराखंड के हो।
जी।
और इन्हीं ग्रामीण इलाकों में भारतीय जनता पार्टी को बहुत नुकसान होता है। और इसके बाद मैं देख रहा हूं कि अब भारतीय जनता पार्टी अलग-अलग तरीके से अग्निवीरों को खुश करने के लिए, युवाओं को मनाने के लिए स्कीम्स ला रही है। हरियाणा ने कहा कि हम 10% राज्य सरकार की नौकरियों में उन्हें रिजर्वेशन देंगे। उत्तराखंड में पुष्कर सिंह धामी ने भी कहा कि हम भी उन्हें सरकारी, अ, स्टेट के जो पद हैं उसमें नौकरियां देंगे। और केंद्र ने भी कहा कि केंद्रीय जो अर्धसैनिक बल है उन्हें 10% आरक्षण मिलेगा। तो क्या अब ये जो जिस तरीके से डैमेज कंट्रोल करने की कोशिश कर रही है सरकार, इसका कुछ फायदा हो पाएगा?
देखिए, आपने अभी अपनी जो बात कही उसमें शुरुआत में आपने कहा कि बीजेपी के ग्रामीण अंचल में जो है इस नैरेटिव का असर पड़ा, तो उत्तर प्रदेश का ही मैं उदाहरण लेता हूँ।
जी।
उत्तर प्रदेश में जब हार के कारणों पर जब समीक्षा शुरू हुई, लोगों ने अपने जो फीडबैक देने शुरू किए, तो उत्तर प्रदेश में जो एक रिपोर्ट बनी पंद्रह पेज की, जो वहाँ के स्टेट प्रेसिडेंट भूपेंद्र चौधरी ने दिया, उसमें पहला कारण agniveer yojana का दिया है कि agniveer yojana का जो नैरेटिव बना, अपोजिशन ने बनाया, उसका बहुत बड़ा इम्पैक्ट था।
जी। जी। हम्म। जी। हम्म, हम्म।
उसके साथ में ओल्ड पेंशन स्कीम, agniveer yojana और जो जो कार्डर्स के साथ जो डिसग्रंटेड कार्डर्स की बात कही, उसके साथ में इन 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 बातों को जोड़ा और agniveer yojana को, अग्निपथ योजना को प्रमुखता से जोड़ा। उसमें मैं आपको बता दूं कि जो जो वेस्टर्न यूपी और अवध रीजन है, उसके साथ में काशी प्रांत, ये सब जो है उस तरह से प्रभावित हुए।
जी। हम्म। हम्म।
और उस पर आप देखेंगे कि जो एक non Yadav OBC vote bank है, उसमें से जैसे कोयरी हुए, कुर्मी हुए और और एक दो कास्ट जो है मौर्य, को, कोयरी, कुर्मी कास्ट, इस तरह की जो बात हो, या लोध कास्ट है, ये सब जो आती है नॉन ओबीसी, इन सब इन सब वोटों में भी जो खिसकाव आया, लोग जो रूरल एरिया की आप बात करें तो ये सब एक दूसरे से जुड़े हुए थे।
हम्म। जी। हम्म, जी। हम्म। जी, जी, जी। जी।
और दूसरी बात बताओ, आपने रूरल एरिया की बात कही, जो यूथ के सपने की बात है, युवाओं के, तो आप देखेंगे, आप चले जाइए ईस्टर्न यूपी में चले जाइए, सुबह आप सड़क के किनारे आपको पाँच बजे के पास एक कतार भागती हुई दिखेगी युवाओं की।
जी। बिल्कुल।
तो ये सब मैं तो समझता हूँ उत्तराखंड में भी यही स्थिति है।
बिल्कुल सर, यही, यही स्थिति है।
सुबह जो है एक एक जो सेना में भर्ती होने के लिए एक सपना होता है, उसमें युवा वर्ग जो 18 से 20 साल के बच्चे दौड़ते हुए आपको सड़क किनारे दिख जाएंगे।
जी। हम्म, हम्म, हम्म।
तो आप उसको जो एक साइकी है, यूथ की साइकी है, जो जो रूरल एरिया में, बैकवर्ड रीजन में, जो वहाँ से सब एक सपने के साथ में चीज़ें घर की, परिवार की बदल जाती हैं, तो उस पर जाहिर सी बात एक इम्पैक्ट पड़ा, उस सपने को, सपने पे इम्पैक्ट पड़ा।
हम्म। जी, जी, जी। हम्म, हम्म।
ये साइकोलॉजिकल एक एक तरह से इमोशनल मामला था, उसका असर जो पड़ना था वो पड़ चुका है।
बिल्कुल। हम्म, हम्म। जी।
आपने हरियाणा की बात कही, शायद इसी इसी जो कमी को पूरा करने के लिए, चूंकि पहले जो जो अगर जो नारा दिया गया था 400 पार, 400 पार नंबर आ गए होते तो शायद इन सब छोटी छोटी, मैं छोटी छोटी कह रहा हूँ, इन सब बातों पे सरकार का ध्यान ना जाता।
जी। बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल।
वो जिस तरह से अपने विजय रथ के साथ आगे बढ़ रही थी, शायद बीजेपी उसी तरह से बढ़ती रहती।
बिल्कुल। बिल्कुल सर, क्योंकि हमने देखा है कि जब बीजेपी अपने पीक पॉइंट पे थी, लगातार चुनाव जीत रही थी, तो तब भी विरोध, लगातार विरोध हो रहा था, तब तो Rahul gandhi और ज्यादा विरोध कर रहे थे, लेकिन उसके बावजूद भी बीजेपी की में कोई फर्क नहीं पड़ा, सरकारों पर कोई फर्क नहीं पड़ा। लेकिन जब सरकार, अ, का ग्राफ गिरने लगा, जीत हार जीत का ग्राफ जो, हार का ग्राफ जो है वो नीचे की ओर जाने लगा, जीत का ग्राफ, तो उसके बाद ही ये एक्शन हो रहा है।
तो ये यही मैंने कहा, इसीलिए अपोजिशन का स्ट्रांग होना बहुत ज़रूरी है।
जी।
किसी सरकार का एब्सोल्यूट नंबर्स पाना मतलब डेमोक्रेसी के लिए, स्वस्थ डेमोक्रेसी के लिए भी ठीक नहीं है। उसमें ये बात ज़रूर है कि राष्ट्र निर्माण और उसके लिए एक स्टेबल सरकार चाहिए, कमज़ोर सरकार नहीं चाहिए, लेकिन अपोजिशन का भी उतना स्ट्रांग होना ज़रूरी है, जो कि जो कि कांग्रेस इस बार जो ज़्यादा सीट जीती है, स्ट्रांग अपोजिशन बना है, तो उस तरह से एक पॉजिटिव डेवलपमेंट है।
जी। बिल्कुल।
और रही बात दूसरी कि सरकार की तरफ से इन सब बातों का ध्यान देने की बात पे मैं बताऊं, हरियाणा सरकार ने जो है तुरंत, क्योंकि हरियाणा में अभी अक्टूबर अक्टूबर नवंबर तक चुनाव हो जाएंगे, वहाँ की सरकार बन जानी है, तो वहाँ पर जो सैनी साहब है, जो वहाँ के चीफ मिनिस्टर हैं, वहाँ उन्होंने अभी पिछले हफ्ते अनाउंसमेंट कर दिया कि जो हरियाणा से Agniveer निकलेंगे उनको हम राज्य सरकार की सेवाओं में जो है दस परसेंट आरक्षण देंगे।
चुनाव होने वाले हैं बहुत जल्दी। जी। जी। जी, बिल्कुल। जी। हम्म।
उन्होंने इवन ये भी कह दिया कि वहाँ पर जो हरियाणा में जो एम हैं, जो जो प्राइवेट फर्म्स हैं, जो बड़ी बड़ी जो इस्टेब्लिशमेंट है, वो लोग अगर तीस हज़ार तक की नौकरी Agniveer को देते हैं उनके रिटायरमेंट के बाद तो उनको सब्सिडी भी देंगे।
जी, जी। हम्म। जी, जी, जी।
तो इस तरह की सुविधाओं की बात उन्होंने कही, जाहिर सी बात इससे फ़ायदा पहुंचेगा।
बिल्कुल।
और ये जो वहाँ का लार्ज फोर्स, जो अनएम्प्लॉयड फोर्स है, वो जो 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 उनको, उनके लिए एक मदद पहुंचेगी, क्योंकि उसी उसी जो अनएम्प्लॉयड लोगों में जो है वहाँ Agniveer से रिटायर होकर लोग आके और शामिल हो जाएंगे।
बिल्कुल।
तो उनके लिए एक एक जो कहते हैं ना कि सिल्वर जो लाइनिंग दिखी कि वहाँ पर एक एक उम्मीद दिखेगी कि साहब वहाँ से आके भी हमें जॉब मिलेगा। दूसरी बात एक हुई, आपने देखा होगा कि अमित शाह होम मिनिस्टर हैं, उन्होंने भी जो अभी अभी इसी हफ्ते एक बैठक ली, उसके बाद जो जो कैफ जो है, जो सेंट्रल आर्म पुलिस फोर्स है, उसमें भी दस परसेंट की रिजर्वेशन की बात की है कि Agniveer से जो लोग रिटायर होके आएंगे उनको हम दस परसेंट रिजर्वेशन लेंगे।
जी, जी। जी। जी।
तो सेंट्रल गवर्नमेंट की तरफ से और कुछ स्टेट गवर्नमेंट की वजह से की तरफ से, इवन इवन मैं उत्तराखंड का भी नाम लूँगा, वहाँ की भी राज्य सरकार ने ऐसा प्रोविज़न किया है कि वहाँ से जो यूथ Agniveer बनेंगे उनके रिटायरमेंट के बाद में हम उनको दस परसेंट आरक्षण देंगे।
बिल्कुल। राज्य राज्य सरकार की नौकरियों में उनको बिल्कुल आरक्षण, बिल्कुल सर, लेकिन बिल्कुल, बिल्कुल सर।
तो ये सब बहुत पॉजिटिव डेवलपमेंट है।
अब इन थोड़ी सी राजनीति हटकर हम सेना की बात करें तो कई पॉलिटिक जो डिफेंस एक्सपर्ट है उनका ये आरोप है कि कोविड पीरियड में सेना में भर्तियां नहीं हुई, करीब डेढ़ से दो साल कोविड पीरियड चला। उसके बाद उनका आरोप यह है कि सेना में जो भर्तियां हो रही हैं उसमें सैनिकों की भर्तियां कम हो गई हैं, जिस और खासतौर पर अब Agniveer भरे जा रहे हैं, और एक तो युवाओं के लिए नौकरी कम हो गई है और दूसरी जो दो साल के अंतराल में जो भर्तियां होनी थी वो भी नहीं भरे गए, तो इसकी बेरोजगारी ज़्यादा बढ़ी है, इसका इंपैक्ट चुनाव पर पड़ा है, ये उनका कहना है। क्या कहते हैं?
देखिए, इस तरह के आर्गूमेंट्स जो हैं, जो कि वाजिब आर्गूमेंट हैं और फैक्चुअल भी हैं कि जब कोविड का दौर चला तो उस समय भर्तियां कम हुई, लोगों के जो रोजगार कम हुए, ये सब बातें बिल्कुल सही हैं। लेकिन इसके बीच में सेना में जो कमी आई, सेना में ऑलरेडी हम लोग अगर रिपोर्ट्स में जाएंगे तो आप देखेंगे कि ऑफिसर्स की लगातार कमी रही है।
जी।
जो जो कमीशनड ऑफिसर्स भर्ती होते हैं तो कमीशनड ऑफिसर्स के नंबर में जो है लगातार रिपोर्ट्स आती हैं कि कमी है, चाहे वो वायुसेना में हो, चाहे थल सेना में हो या नेवी में हो।
जी। जी। जी।
तो उसको अब इस समय जिस तरह से हमारा थ्रस्ट बढ़ गया, इस बार भी रक्षा खर्च में हम लोगों ने जो बढ़ोतरी पाई है, तो ऐसी स्थिति में आप देखेंगे कि जो इन इन सब तीनों विंग्स में जो इन इस कमी को पूरा करने के लिए हम लोगों ने रक्षा खर्च बढ़ाया है, और रक्षा खर्च बढ़ाया है तो उसमें जो है एक तरह से पॉजिटिव डेवलपमेंट की बात है।
जी। जी। हम्म। बिल्कुल।
लेकिन ये पक्ष ये पक्ष जो आता है उसमें उसके साथ में हमें जो है सरकार को दूसरे तरीके से सोचना पड़ेगा ताकि ये फिर से उनके खिलाफ एक पॉलिटिकल नैरेटिव न बन पाए।
जी।
जी।
बिल्कुल सर, Agniveer की लगातार बातचीत है और क्योंकि Agniveer सेना से जुड़ा हुआ है, और मैं आपको ये भी बता दूं कि भारतीय सेना ने जो कारगिल वॉर लड़ी थी नाइनटीन नाइंटी नाइन में, तो उसके पच्चीस साल पूरे होने जा रहे हैं, तो हम kargil vijay diwas मनाने जा रहे हैं, कल पच्चीस साल पूरे हो रहे हैं, यानी सिल्वर जुबली उसकी है, तो इस पर भी देश पूरी तैयारियां कर रहा है। और लेकिन इसमें जो अग्निवीरों का मुद्दा है ये लगातार इस मौके पर भी लगातार उठ रहा है, कांग्रेस लगातार आरोप लगा रही है, खासतौर पर Rahul gandhi विपक्ष को संसद में भी इस मुद्दे पर लगातार घेरने की कोशिश कर रहे हैं और इस बार भी उनका प्लान है लगातार।
ये देखिए, मैं इस इसको फिर से कहूँगा कि इस Agniveer वाला जो मामला है ये यूथ के साथ जुड़ गया है।
जी।
आपको बता दूं कि तकरीबन वन पॉइंट तकरीबन डेढ़ मिलियन जो फर्स्ट टाइमर्स वोटर्स थे 18 टू 19 या 20 इयर्स तक के लोग जो इस बार जुड़े थे, ये इलेक्शन कमीशन की रिपोर्ट थी चुनाव के पहले की, उसमें कितने परसेंट लोगों ने वोट दिया उसका डेटा तो मेरे पास नहीं है, लेकिन तकरीबन जो है 18.5 मिलियन जो जो फर्स्ट टाइम वोटर्स जुड़े इस बार।
जी। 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 हम्म। जी।
तो वो एक सेगमेंट है जो कि इमोशनली जुड़ा हुआ, और ये नया यूथ फोर्स जो है, जो नया इलेक्टोरेट है, ये ये डेमोक्रेसी में जो है एक तरह से ओपिनियन मेकर मेकर के रूप में हो गया है।
हम्म, हम्म।
वो भले ही डिफरेंट फील्ड के हों, लेकिन ये जो यूथ का जो साइकोलॉजी है वो वो थोड़ा सा Rahul gandhi के नैरेटिव के साथ में, क्योंकि वो सोशल मीडिया के साथ में है, वो वो सोशल मीडिया के डिफरेंट प्लेटफॉर्म्स पे है, तो वो लोग दूसरे ढंग से उस नैरेटिव को आगे बढ़ाते हैं।
हम्म। जी। बिल्कुल। हम्म।
तो सरकार के लिए ये भी एक बड़ा चैलेंज है कि जो इमर्जिंग जो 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 यूथ का जो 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 सेगमेंट है उसको कैसे खुश रखा जाए, तो उसके लिए ज़रूरी है मैक्सिमम एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़।
बिल्कुल सर, आपने यूथ की बात की, फर्स्ट टाइम वोटर की बात की, तो मुझे याद है कि मैं पिछले महीने जब अपने गांव गया था तो मैंने अपने गांव के कुछ युवा थे अठारह, सत्रह, अठारह साल से, उन्होंने, मैंने उनसे एक सवाल किया कि मैंने बताई कि सरकार कौन सी अच्छी है, तो उन्होंने यही कहा कि रोजगार के मामले में कांग्रेस अच्छी है और धर्म के मामले में बीजेपी अच्छी है।
जी।
तो इस तरीके से उन्होंने डिवाइड कर दिया था और यही हो भी रहा है इस वक्त। कह रहे हैं कि लोग, युवाओं की डिमांड है कि उनकी, क्योंकि चार साल की जो नौकरी है, Agniveer की जो नौकरी है, Agniveer की चार साल की नौकरी, उसके बाद बड़ा संकट आता है। अब इक्कीस साल में, बाईस साल में आपके हाथ से जब नौकरी चले जाती है तो उसके बाद क्या करें, ये सबसे बड़ा सवाल है।
उसमें आप देखिए कि हरियाणा सरकार का एक इनिशिएटिव बहुत अच्छा है, जैसे उन्होंने कहा कि पाँच लाख तक का हम लोन देंगे तो वो इंटरेस्ट फ्री लोन होगा।
जी।
इस तरह की ये जो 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 लुभावनी योजना है, इसी तरह से ज़्यादातर राज्यों को करनी पड़ेगी। आपने देखा जो जो केंद्र सरकार का जो अभी बजट आया है, बजट में उन्होंने यूथ सेंट्रिक प्रोग्राम्स को लेकर, जैसे मुद्रा योजना में उन्होंने बीस लाख कर दिया उस लोन को, वो यूथ के लिए ही है, तरुण योजना के तहत।
हम्म। जी, जी। हम्म।
उसके बाद में उन्होंने जो कहा कि जो जो इंसेंटिव किया है और जो 500 कंपनीज़ को जो उन्होंने सीएसआर के तहत, तभी मैं जो इकोनॉमिक सिक्योरिटी है, जो, जो सेक्रेटरी हैं जो सेंट्रल गवर्नमेंट के, उनका भी स्टेटमेंट देख रहा था कि किस तरह से हमारे यहाँ कुछ कंपनीज हैं जिनको दो परसेंट सी एस आर स्पेयर करना है, जो कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी फंड वो जो निकालते हैं, तो तकरीबन कुछ कंपनी छब्बीस सौ करोड़ रुपए की बात उन्होंने कही।
जी। जी। हम्म। जी।
तो अगर उस तरह से वो अपने यहाँ जो स्किल डेवलपमेंट यूथ को अपॉर्चुनिटी देंगे, मौका देंगे और उनको फाइव थाउजेंड का स्टाइपेंड देंगे, तो उनका एट द सेम टाइम जो इंटरेस्ट भी बढ़ेगा, काम में भी इंटरेस्ट लेंगे, और उन कंपनीज का जो सी एस आर फंड में वो लोग जो करते हैं, इस तरह से एक, एक कंट्री के यानी देश के कंट्रीब्यूशन में यूथ फोर्स की मदद करेंगे।
हम्म, हम्म। जी। हम्म।
तभी हम लोग जो विकसित भारत का संकल्प है दो हज़ार सैंतालीस का, इन्हीं इन्हीं सब छोटे-छोटे कदमों से या सभी की भागीदारी के साथ में पूरा हो पाएगा।
बिल्कुल सर, इन सब में भारतीय जनता पार्टी को एक चीज़ को लेकर बड़ी दाद देनी होगी, क्योंकि लगातार विरोध हुआ, नुकसान भी हुआ, लेकिन उसके बाद भी उन्होंने अग्निपथ योजना को वापस लेने के लेकर कोई बात नहीं की। Rahul gandhi ने संसद में खुलेआम कहा कि हमारी सरकार आएगी तो हम अग्निपथ योजना को खत्म कर देंगे, पूरी तरह खत्म कर देंगे। लेकिन बड़ा भारतीय जनता पार्टी को लेकर उनका जो स्टैंड था अपना, उनकी जो जिस तरीके से उन्होंने प्लानिंग की, तो इतना नुकसान होने के बावजूद भी एक भी बार भारतीय जनता पार्टी ने ये नहीं कहा कि हम इसे खत्म करेंगे।
तो मैं दो तीन बातें इस पे करूंगा।
जी।
देखिए, राजनीति में वही सफल है जो अपने स्टैंड पे कायम रहता है, ये राजनीतिक सफलता होती है।
जी।
उसमें एक एग्जाम्पल मैं देखूं दूंगा आपको, अभी बजट में भी बात हुई, उसमें बिहार से स्पेशल स्टेटस की मांग थी, आंध्र प्रदेश से स्पेशल कैटेगरी की मांग थी, है ना, कैटेगरी स्टेटस की, लेकिन उन्होंने उनकी वो बातें एब्सोल्यूट तरीके से नहीं मानी, लेकिन उन्होंने बीच का एक रास्ता निकाला।
जी। जी, जी। जी। बिल्कुल।
बिहार को जिस तरह से स्पेशल अटेंशन दिया,
जी। आंध्र प्रदेश को।
आंध्र प्रदेश को स्पेशल अटेंशन दिया, तो ये Modi सरकार की जो पॉलिटिकल श्रूडनेस आप कह सकते हैं, पॉलिटिकल श्रूडनेस और किसी के दबाव में ना आना, अपोजिशन के दबाव में ना आना, या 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 जो जो कोalition पार्टनर्स हैं, यही यही उनका जो है पॉलिटिकल एक्यूमेन है, जिसकी वजह से प्रधानमंत्री मोदी जो है एक एक सफल राजनीतिज्ञ के रूप में आगे आते हैं।
जी। हम्म।
जी।
बिल्कुल सर, आज का जो हमारा प्रोग्राम है इसे मैं बिपिन रावत की एक बात से खत्म करूंगा। बिपिन रावत ने एक बात कही थी मंच, भरे मंच से, उनने कहा था कि आर्मी नौकरी का जरिया नहीं है, नौकरी करनी है तो रेलवे पे जाइए, नौकरी करनी है तो सेंट्रल गवर्नमेंट की नौकरी कीजिए, आप राज्य सरकारों की नौकरी कीजिए, लेकिन Indian Army जो है, Indian Army देश सेवा के लिए है। ये जो बात उन्होंने कही थी अपने अंतिम दिनों में, ये बहुत इस बात की चर्चा होती है। और हम यानी भारत अब देश kargil vijay diwas मनाया जा रहा, जा रहा है, 25 साल पूरे हो रहे हैं इस लड़ाई में कि bhartiya sena ने किस तरीके से पाकिस्तानी सैनिकों को खदेड़ा था, किस तरीके से उन्होंने, जिस तरीके से उन्होंने घुसपैठ की, उसके बाद उनको खदेड़ कर इस युद्ध को जीता था और उसी को हम याद कर रहे हैं। 25 साल पूरे हो गए हैं और इस दिवस पर हम कई प्रोग्राम आपके लिए कल लेकर आएंगे। साथ ही आज के Pol Punch में हमने आपको बताया कि किस प्रकार से agniveer yojana जो है वो लगातार राजनीति का विषय भी बन गई है, लेकिन इसके साथ ही kargil vijay diwas पर जो हम आपको जानकारी देंगे, यानी कल या आज शाम से ही हम शुरू कई प्रोग्राम आपको बताएंगे, वो आपको बहुत ही अच्छे लगेंगे, हमें उम्मीद है। और लगातार आप देखते रहिए India.com और Pol Punch के साथ जुड़े रहेगा। बहुत बहुत शुक्रिया।